ये देखिएगा यम्मी टेस्टी घर में रखे हुए इंग्रेडिएंट से बनाए सब्ज़ी। रोज़ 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 हरी सब्ज़ियाँ खा करके आप लोग बोर हो गए हैं अगर, या फिर छोले और पनीर और मटर का भी मन नहीं रह गया है तो चलिए हमारी ये इंटरेस्टिंग सी सब्ज़ी बना करके हम तैयार करते हैं। इतनी टेस्टी और बहुत कम इंग्रेडिएंट से बनकर तैयार होगी हमारी ये रेसिपी। तो चलिए देखते हैं कि हमने ये कैसे बनाई है। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस आज हम बनाने जा रहे हैं देखिए यम्मी सी टेस्टी सी घर के इंग्रेडिएंट से बनी हुई सब्जियां जिसमें बहुत ज़्यादा मसाले नहीं यूज़ होंगे। तो चलिए कि देखते हैं हमें क्या बनाना है। तो गाइस ये ले लिया है हमने हाफ कटोरी बेसन जो कि चार से पाँच स्पून है, और ये हमने ले लिया है एक छोटा मीडियम साइज़ का प्याज। तो इसको हमने जैसे पकौड़ी पकौड़ियों में लंबा लंबा कट करते हैं बस उसी तरह से क्यूब्स में कट कर लिया है और इसके सारे अलग अलग लच्छे कर दिए हैं। और ये धनिया, एक बड़ा साइज़ का टमाटर और दो से तीन लहसुन की कलियां और प्याज। अगर आप प्याज लहसुन नहीं खाते तो आप टमाटर की क्वांटिटी थोड़ी सी बढ़ा सकते हैं। और ये देखिए हमने अपना बैट बेसन जो है वो डाल दिया है अपने बाउल में। अब इसको हम थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए लंग्स फ्री बैटर बनाएंगे, बिल्कुल गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए, गुठली फ्री। तो ये देखिए इस तरह से हम थोड़ा थोड़ा करके पानी इस कंसिस्टेंसी का बना लेंगे। तो अब इसमें हम यूज़ करेंगे कुछ इंग्रेडिएंट। देख सकते हैं हमने एक कटोरी पानी लिया था, हाफ कटोरी पानी लग गया है हमारा, हाफ कटोरी बचा है। तो ये देख सकते हैं नमक स्वाद के अनुसार, धनिया पाउडर हाफ टेबल स्पून, हल्दी पाउडर कलर के लिए। अब ऐड करेंगे देखिए कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। देखिए मिर्च हम इसमें कम यूज़ करेंगे क्योंकि बच्चों के लिए हम बना रहे हैं। तो ये साधारण रेड चिल्ली यानी रेड मिर्च इसको भी यूज़ किया है। और ये हींग थोड़ा थोड़ा सा मात्रा में यूज़ करें क्योंकि हम बच्चों के लिए बना रहे हैं। ये रहा धनिया पाउडर। और ये जो हमने क्यूब्स में कट करके रखा था प्याज, उसको भी इसमें ऐड करेंगे और मिक्स कर देंगे। गाइस इस तरह से बनाने से रेसिपी ना तो सबका थोड़ा सा स्वाद भी बदल जाता है खाने का और बहुत टेस्टी सब्जी भी बनकर तैयार होती है। तो इस तरह से मिक्स करेंगे। अब देखिए चॉपर में हम चॉप करेंगे जो हमने दरदरा, जो हमने रफली कट करके रखा था टमाटर और अपना प्याज और इसमें था लहसुन की कलियां, जिसको हम कट महीन कट कर लेंगे चॉपर में। तो ये देखिए चॉप हो चुका है अच्छे से। आप चाहें तो इसको ग्राइंडर में ग्राइंड कर सकते हैं, ग्राइंड कर कर भी ऐड कर सकते हैं, मगर हमने चॉपर में चॉप कर लिया है। तो ये देखिए गाइस चॉपर में चॉप करके अलग निकाल के रख लिया। तो चलिए आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी तो थोड़ी सी थिक लग रही है हमको, तो हम थोड़ा सा इसमें ऐड करेंगे पानी, बिल्कुल थोड़ा सा, एक से दो स्पून पानी ऐड करेंगे और इसको मिक्स करेंगे।
तो ये देख सकते हैं गाइस, अब अपना रखेंगे एक तावा। आपके पास अगर नॉन स्टिक पैन है तो बनाने में कोई दिक्कत नहीं होगी, मगर आपके पास आयरन का पैन है तो इस तरह से ऑयल लगा करके अच्छे से गर्म करना है हाई फ्लेम पर, जिससे कि हम जो ये बैटर अपना इस तवे पर डालेंगे तो वो चिपकेगा नहीं, अच्छे से आसानी से छूट जाएगा। इसलिए तवे को बहुत हाई फ्लेम पर गर्म करना है। तो इस तरह से हम फैलाते हुए इसको अच्छे से पतला पतला फैलाना है और थोड़ा सा बड़ा फैलाना है। तो देख सकते हैं गाइस, ताकि ये कच्चा रहने का तो कोई सवाल ही ना रह जाए। तो इस तरह से हम फैला लेंगे और कवर करके ढक के पका लेंगे दो से तीन मिनट। बेसन का है, बहुत जल्दी पक कर तैयार हो जाता है। तो ये देखिएगा हमारा बन एक तरफ सब सूखा सूखा सा लग रहा है और ऊपर ऊपर ड्राई ड्राई लग रहा है। तो थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और देखिएगा एकदम आसानी से ये छूट कर आएगा। तो कोई ज़रूरी नहीं है कि आपके पास नॉन स्टिक पैन हो तभी ये सब्ज़ी बना करके तैयार कर सकें। देखिए हमने नॉर्मल आयरन के तवे पर बनाई है, तो इस तरह से पलट कर हम सेक लेंगे क्रिस्पी होने तक, ताकि ये बिल्कुल कच्चा ना रहे। तो देखिए ये सिक चुका है, तो इसको हम करेंगे फोल्ड इस तरह से, देख सकते हैं। ये देखिए दूसरी तरह से हमने फोल्ड कर लिया, तो ये हमने बना लिया अपना रोल। यानी आप लोग समझ ही चुके होंगे कि आज हम बेसन के रोल की सब्ज़ी बनाने वाले हैं, जो कि बहुत अच्छी बहुत यम्मी लगती है। तो इस तरह से देखिए तवे पर ही हम, देखिए गाइस हमने थोड़ी सी गलती ये करी थी, इसको हमने ठंडा नहीं किया, हमने ऐसे ही कट कर दिया, जिसकी वजह से कट करते हुए लग रहा है जैसे ये टूट रहा है। ठीक है, अगर आप ऐसे दबा करके इसको अलग निकाल कर रख लें और ठंडा कर लें, उसके बाद कट करें तो ये बहुत अच्छा सा बन के आता है। तो ये देख सकते हैं गाइस हमारा रोल। और अब ये देखिए इस पैन में डालेंगे हम ऑयल दो से तीन स्पून सब्जी बनाने के लिए इसकी ग्रेवी। तो ये देखिए गाइस अब डालेंगे हम ज़ीरा। अब इसमें जो हमने प्याज, अदरक, प्याज और लहसुन का हमने पेस्ट बारीक कट करके रखा था वो डालेंगे। इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक थोड़ा सा, इसमें थोड़ा सा नमक अभी ऐड करेंगे, ठीक है, क्योंकि हम नमक ग्रेवी में भी ऐड करेंगे। अगर आप नहीं ऐसे ऐड कर पा रहे हैं, आपको लग रहा है कि ज़्यादा हो जाएगा आपसे, तो आप एक ही बार में डाल दें थोड़ा सा नमक स्वाद के अनुसार अपना। तो ये देख सकते हैं अब इसमें हमने डाला है धनिया पाउडर और देखिए लाल मिर्च पाउडर हम नहीं ऐड कर रहे हैं, हम ऐड कर रहे हैं कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, क्योंकि बच्चों के लिए यूज़ करना है तो तीखा नहीं होगा, कलर भी अच्छा होगा। तो ये हल्का सा मिर्च हमने ऐड कर दिया है और इसमें ऐड करी है हल्दी पाउडर। ये देखिए हल्दी पाउडर। तो क्योंकि हम इसमें ग्रेवी बना रहे हैं तो मसाले वही बेसिक से हैं, हींग। तो ये देखिए थोड़ा सा हमने इसमें ऐड किया है पानी अपना ग्रेवी के लिए एक कटोरी। अभी हमें कुछ थिक लग रहा था तो हमने इसमें हाफ कटोरी पानी और ऐड कर दिया है, ठीक है।
इसके लिए ग्रेवी ज़्यादा पतली नहीं अच्छी होती है, हल्की सी ग्रेवी अच्छी होती है। अब ये देखिए यहाँ पर हम नमक ऐड कर रहे हैं। गाइस हमने तीन बार नमक इसमें ऐड किया है। पहले तो हमने जब वो बनाया था अपना चीला उसमें नमक ऐड किया है, फिर हमने प्याज और लहसुन भूना था उसमें ऐड किया है, और अब हम ऐड कर रहे हैं ग्रेवी में। तो देखिए ग्रेवी पक चुकी है, हमें जितनी थिक ग्रेवी चाहिए उतनी थिक हो चुकी है। तो अपने इसमें कटे हुए पीसेस ऐड कर देंगे और बहुत ज़्यादा इसे पकाना नहीं है, हल्का हल्का सा टर्न करना है इस तरह से। इनको जितना रस रस जितना ग्रेवी को सोक करना होगा उतना वो कर लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इसमें अब हम ऐड करेंगे गरम मसाला, ये देखिए स्वाद के अनुसार। और अब ऐड करेंगे हरी धनिया, क्योंकि ये हम बना रहे हैं बच्चों के लिए तो ज़्यादा स्पाइसी नहीं बनाएंगे। आप लोग अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं इसको कि तीखा कम या ज़्यादा। तो इस तरह से टर्न करते हुए इसको हम थोड़ी एक सेकंड के लिए पका लेंगे, बहुत ज़्यादा कुक नहीं करेंगे वरना जो ये हमारे जो ये हमारा चीला पड़ा है वो टूट जाएगा। तो ये देखिएगा यम्मी टेस्टी बन करके सब्ज़ी हमारी तैयार हो चुकी है, जिसे हम सर्व कर रहे हैं। तो देख के ही मुंह में आ रहा है पानी। तो अपने घर में इस रेसिपी को बनाइए और बच्चों को खिलाइए, बड़ों को खिलाइए। अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। तो आप लोग बताइएगा। देख सकते हैं गाइस बहुत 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 यम्मी लग रही है। हमारे घर में तो ये बहुत पसंद आई सबको। ये देखिए गाइस, अगर हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर।